भारतीय सेना की टीमें ड्रोन और कैमरों से लैस होकर पूर्वी Ladakh की पैंगोंग झील से चीनी सैनिकों के पीछे हटने और उसके द्वारा स्थापित सैन्य बुनियादी ढांचे को हटाने की प्रक्रिया पर लगातार नजर बनाए हुए। इसी कड़ी में मंगलवार को उत्तरी सेना के कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल YK Joshi ने पूर्वी Ladakh के आगे के क्षेत्रों का दौरा किया। पैंगोंग झील के उत्तरी और दक्षिणी दोनों तटों पर सैनिकों के पीछे हटने की प्रक्रिया बीस फरवरी तक पूरी होने की उम्मीद है। इसके अलावा भारतीय सेना की टीम चीनी पीपुल्स लिबरेशन आर्मी टीम के साथ पैंगोंग झील पर सैनिकों के पीछे हटने की प्रक्रिया का भौतिक रूप से सत्यापन और पुनः सत्यापन करेगी। एक वरिष्ठ सरकारी अधिकारी ने कहा कि यह भारतीय सेना और चीनी पी एल ए दोनों की ओर से एक संयुक्त निरीक्षण दल होगा। अधिकारी ने आगे कहा कि भारतीय सेना की टीमें सैन्य टुकड़ियों की जांच और सैन्य ठिकानों को हटाने की प्रक्रिया की निगरानी और इसका रिकॉर्ड रखने के लिए ड्रोन के साथ ही हाई रेजोल्यूशन कैमरों का भी उपयोग करेगी। ये टीमें विशेष रूप से चीनी सैनिकों की ओर से पैंगोंग झील के पास स्थापित किए गए सैन्य ठिकानों को हटाने की प्रक्रिया की निगरानी करेगी। आपको बता दें, चीन की ओर से फिंगर सेवन क्षेत्र में एक सैन्य चौकी बनाने के अलावा लंबी दूरी की मारक क्षमता वाली बंदूकें भी तैनात की गई थी। इस इलाके में बंकरों का निर्माण किया गया था और हजारों पी एल ए के सैनिकों के ठहरने के लिए स्थायी संरचनाओं का निर्माण भी किया गया था। अधिकारी ने बताया कि हम भौतिक रूप से ये सत्यापित करेंगे कि क्या इलाके से प्रत्येक चीजें हटा दी गई हैं या फिर नहीं। हम ये भी जांचने के लिए फिंगर एट तक जाएंगे कि क्या सहमति शर्तों के मुताबिक पीछे हटने की प्रक्रिया हो रही है या नहीं। समझौते में कहा गया है कि चीनी सैनिक वापस फिंगर आठ में चले जाएंगे और भारतीय सेना पैंगोंग झील के उत्तरी तट के फिंगर दो और तीन के बीच धन सिंह थापा की चौकी पर वापस आ जाएगी। इसके अलावा पारंपरिक क्षेत्रों में गश्त सहित सैन्य गतिविधियों पर एक अस्थायी रोक होगी। पैंगोंग झील के किनारे पहाड़ की आकृति कुछ इस तरह से है कि ये अंगुलियों की तरह दिखती है और इसलिए इन्हें फिंगर कहा जाता है। इनकी संख्या आठ है। भारत जहां फिंगर आठ तक अपना क्षेत्र होने का दावा करता है, वहीं चीन ने फिंगर चार तक दावा करते हुए विवाद पैदा कर दिया है। पैंगोंग झील के उत्तरी तट पर फिंगर चार और फिंगर आठ के बीच आठ किलोमीटर के फासले में दोनों सेनाओं के बीच कई बार आमने सामने की भिड़ंत हो चुकी है। चीन ने LAC पर यथास्थिति बदलने के लिए फिंगर चार और पैंगोंग झील के दक्षिण में अपने बहुत से जवान और अन्य साजो सामान तैनात किया था। पिछले साल तनाव के कारण चीन ने झील में फिंगर आठ से आगे नावों को तैनात किया था। एक बार सेनाएं पीछे जाने के बाद राजनयिक और सैन्य वार्ताओं में सहमति बनने के बाद ही गश्त फिर से शुरू हो पाएगी। फिलहाल पैंगोंग झील के दक्षिण में जहां दोनों देशों की सेनाएं बिल्कुल आमने सामने थी, वहां से भी सेनाएं पीछे हटने लगी। बहरहाल हमारी इस खबर को लेकर आपकी राय क्या है, कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। साथ ही देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें TV nine Bharatvarsh.